इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत से कि नाराज की एसिड रिफलक्स, पैप्टिक अलसर रोग और अत्यधिक एसिड उत्पादन से जुड़ी कुछ अन्य पेट की स्थितियों के इलाज के लिए किया जाता है। पैंका से 40 टैबलेट का उप्योग पेट के अलसर और अमलता को रोकने के लिए भी किया जाता है जो लंबे समय तक दर्ड निवारक दवाओं के उप्योग के साथ देखा जा सकता है। यह प्रोटॉन पंप इन्हिबिटर यानि की पीपी आई के रूप में जानी जाने वाली दवाओं के एक वर्ग से संबंधित है। यह दवा भोजन से एक घंटे पहले अधिमान तर सुबह में लेनी चाहिए। खुराक आपकी अंतर निहिट स्थिती पर निर्भर करेगा और आप दवा के प्रती कैसे प्रतिक्रिया करते हैं। आपको इसे निर्धारित अनुसार लेते रहना चाहिए, भले ही आपके लक्षन जल्दी गायब हो जाएं। आप अधिक बार छोटे भोजन खाने और कैफी नियुक पे यानि की जैसे चाय और कॉफी और मसालेदार या वसायुक्त भोजन से परहेच करके उपचार की दक्षता बढ़ा सकते हैं। इस दवा के साथ देखे जाने वाले सबसे आम साइड इफेक्ट्स में मतली, उल्टी, सिर्दर्द, चक्कर आना, पेट फूलना, दस्त और पेट दर्द शामिल हैं। ये लक्षन आम तोर पर हलके होते हैं, लेकिन अगर ये आपको परिशान करते हैं, या दूर नहीं होते हैं, तो अपने डॉक्टर से सलाह लें। इस दवा के लंबे समय तक उप्योग से साइड इफेक्ट का खत्रा बढ़ सकता है। उदाहरन के लिए एक वर्ष से अधिक समय तक इस दवा का उप्योग करने से हड्डियों के फ्रैक्चर का खत्रा बढ़ सकता है, खास कर उच्च खुराक के साथ। घडियों के नुकसान यानि की ओस्टियो परोसिस को रोकने के तरीकों के बारे में अपने डॉक्टर से बात करें, जैसे केल्शियम और विटमिन D की खुराक लेना। इस दवा को लेने से पहले, आपको अपने डॉक्टर को यह बताना होगा कि क्या आपको लीव की गंभीर समस्या है, HIV के लिए दवाएं ले रहे हैं, अतीत में इसी तरह की दवाओं से अलजी की प्रतिक्रिया हुई है, या हड्यों के नुकसान, यानि की ओस्टियो परोसि से पीडित हैं, गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को भी इसे लेने से पहले अपने डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए, विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद, अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें, और साथ ही हमारे चैनल को सबस्क्राइब करके, नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें, और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें, धन्यवाद